ओम शांति। मेरे शरीर का नाम बलदेव सिंह और हमारा नज़दीकी सेंटर जो है सोलन। और मेरे ज्ञान में आने का, मैं सोलन आया तो मुझे किसी बहन ने कहा कि यहाँ सपरून में एक सेंटर है और आप वहाँ के लिए दस मिनट निकालिए यदि आपके पास समय हो तो। तो मैं उस सेंटर पे गया तो मेरा बड़ा परम सौभाग्य मैं समझता हूँ कि वहाँ पे बड़े दीदी बैठे थे और जो सात दिन की जो हमारा कोर्स होता है उसकी बुक से दीदी ने मुझे आत्मा का परिचय, परमात्मा का परिचय और ये सारी बातें दीदी ने मुझे उस बुक से बताई। तो मैं इसके लिए बहुत ही अपने आप को अब भी खुशनसीब समझता हूँ कि इतनी महान आत्मा और एक तपस्वी राजयोगिनी दीदी ने जो है मुझे वो प्रदर्शनी समझाई। और उसके बाद दीदी ने कहा कि आपने, आपके गांव में गीता पाठशाला है तो वहाँ आपने सात दिन का कोर्स करना है। तो मुझे बहुत अच्छा लगा। मैं उसके बाद घर गया और नेक्स्ट डे से मैंने सात दिन का कोर्स शुरू किया। तो सात दिन का कोर्स करने के बाद बीच-बीच में हम सोलन सेंटर भी आते रहते थे। तो अचानक ही एक दिन मैं सोलन सेंटर आया तो राधा बहन होते थे, उन्होंने कहा कि आप भाई जी जल्दी अंदर जाइए और भोग लग रहा है, आप दीदी से दृष्टि लो। तो मुझे दृष्टि का कोई ज्ञान नहीं, ज्ञान में बहुत नए, मुरली भी इतनी समझ नहीं आती थी, पर बाबा पे निश्चय था कि बाबा आ चुका है और हम आत्माओं को ज्ञान योग से हमारी पालना कर रहे हैं। तो जैसे ही मैं अंदर गया, भोग लग रहा था, तो मैं जैसे ही दीदी की दृष्टि मुझ पे पड़ी तो मुझे पूरा, मैं अशरीरी हो गया और मुझे पूरा बाबा का जो है लाइट माइट पूरा कमरा जैसे लाइट से भर गया और वो बहुत समय तक वो रहा अनुभव। तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा। बाद में दीदी ने सभी से पूछा, कुछ माताएं भी क्लास में बैठे थे, कि आपको क्या अनुभव हुए। तो माताओं ने किसी ने सुनाया मुझे गुरु नानक जी का साक्षात्कार हुआ। किसी ने कहा कि मुझे माता का साक्षात्कार हुआ। तो दीदी ने जब मुझसे पूछा तो मेरे मुंह से एक ही शब्द निकला कि पाना था सो पा लिया, बस। तो वो अनुभव मैं बीच बीच में रियलाइज़ करता हूँ जब भी योग में बैठता हूँ कि बाबा कैसे बच्चों को खींचता है और कैसे बच्चों को ज्ञान में और अनुभव बढ़ाता है और निश्चय बढ़ाता है। तो मैं लक्की रहा हूँ, 94 में मुझे ज्ञान मिला और 94 में ही मधुबन जाने के लिए भी बाद में दीदी ने कहा कि अगर आपको मधुबन भी आप चल सकते हैं, अगर आपके पास समय हो तो। मैंने छुट्टियाँ अप्लाई की तो मुझे छुट्टियाँ मिली और मैं मधुबन के लिए तैयारी हो गई। गीता पाठशाला का जो भाई था वो भी मेरे साथ मधुबन चला, हम दोनों ने तैयारी की। तो मधुबन जाने पे बहुत उमंग उत्साह था कि हम इतने मतलब बाबा को मिलने जा रहे हैं। तो सबसे पहले पांडव भवन में हमने हमारा एक एक्सपीरियंस रहा। जैसे ही हम पांडव भवन पहुँचे तो हमें एक टेंट में जगह मिली। तो उस हम सत्रह भाई थे, मुझे थोड़ी स्मृति है। तो कुछ भाइयों को मातेश्वरी भवन में रहने का स्थान मिला। तो कुछ भाइयों का संकल्प चला कि हमें टेंट में जगह मिली, तो हम तो बहुत खुश थे। जैसे ही फ्रेश होके हम थोड़ा सा रेस्ट करने के लिए निकले, बहुत अच्छी धूप खिली हुई थी। तो उसी समय क्या हुआ कि बहुत से एक बादल आए और बारिश शुरू हो गई। तो वहाँ मधुबन वाले भाई ने भी कहा कि देखो बच्चों के कुछ संकल्प चल पड़े हैं कि भाई टेंट में हमें जगह मिली। कुछ हम भी पहली बारी गए थे तो कुछ और भाई भी पहली बारी होंगे, तो हमें एकदम ज्ञान विज्ञान भवन में शिफ्ट किया गया। और जब तक हम ज्ञान विज्ञान भवन में शिफ्ट हुए तब तक मौसम एकदम पूरी तरह से धूप आ गई और हमें लगा देखो बाबा ने कैसे ये बच्चों के संकल्पों को। और हम और पहला मिलन बाबा का यूनिवर्सिटी ऑफ पीस हॉल में हमारा हुआ पांडव भवन में। इसके लिए भी मैं अपने आप को सौभाग्यशाली समझता हूँ, क्योंकि वो लगभग लास्ट मिलन था 94 का। उसके बाद तो एक दो बारी और भी 96 में तो डायमंड हॉल तैयार हो गया था। तो पहला मिलन बाबा से, उससे पहले दिन एक भट्टी थी, तो भट्टी में हम लोग बैठे, तो दादी गुलजार भट्टी में आए। दादी गुलजार ने कहा कि बाबा ऊपर से फ़ोटो खींच रहा है तो कोई भी हिलेगा नहीं, और वो लगभग दो घंटे की भट्टी थी। तो पहली बारी भट्टी में बैठे तो हमें लग रहा था कि बाबा फ़ोटो खींचेगा, तो हम बैठ गए एकदम स्थिर और बाबा की याद में खो गए, कोई पता नहीं चला। और दादी कब स्टेज पे आए, दादी प्रकाश मणि स्टेज पे आए, हमें मालूम नहीं हुआ। और मैं, मेरा बहुत बड़ा ये परम सौभाग्य है कि मुझे दादी में वीणा वादनी का साक्षात्कार हुआ। और दादी जैसे वीणा रूप में नीली लाइट और दादी बीच में, और वो बहुत समय तक वो ट्रांस रहा। और उसके बाद मुझे लगा कि मुझे पहला ही वो इस तरह का ट्रांस था, वो साक्षात्कार हुआ और मुझे बहुत अच्छा लग रहा था। उसके बाद हम रूम में गए, मुझे, मैं बहुत ही खुश हो रहा था। परंतु दूसरे दिन जब हम नाश्ता कर रहे थे तो कुछ एक भाई दूसरे टेबल पे ये सुना रहे थे कि हमें दादी से माता का साक्षात्कार हुआ। फिर कुछ भाई बोल रहे थे कि कितने लोगों ने साक्षात किया हो, कार किया होगा दादी से। तो मैं अंदर अंदर ही खुश हो रहा था कि देखो मुझे भी ये साक्षात्कार हुआ। तो मैं अपने आप को बहुत ही सौभाग्यशाली समझ रहा था। फिर जिस दिन बाबा का आने का दिन था उस दिन बहुत ही उमंग उत्साह और जैसे उड़ रहे थे हम सभी। तो बाबा ने कहा कि आप लोग आ गए तो आप बहुत भाग्यशाली हो। तो और हमारा उमंग उत्साह बढ़ गया और बहुत ही खुश थे। तो इसी प्रकार हम वापस आए। उसके बाद तो <clears throat> बहुत बारी मधुबन जाना रहा। पर मैं अपने आप को भाग्यशाली समझता हूँ कि जब भी कभी कोई भट्टी का प्रोग्राम हुआ तो हमने कभी मिस नहीं किया। योग से बहुत मतलब शक्ति मिलती है और बहुत अच्छा लगता है। तो हमारे लौकिक परिवार में बाद में माता जी भी ने भी कोर्स किया, वो भी मधुबन गए दोनों माताओं ने। और उसके बाद काफ़ी लोग परिवार के भी उन्होंने भी कोर्स किया, वो भी मधुबन गए। तो हमारे घर में बहुत एक दूसरे के प्रति एक खुशियाँ और बाबा के प्रति प्यार और सबके परिवार के प्रति स्नेह। तो ऐसा लगता था, कई लोग बोलते थे कि आपका घर तो स्वर्ग बन गया है क्योंकि सभी ने कोर्स कर लिया है, तो खुश रहते थे बहुत। और उसके बाद दो बेटियाँ जो वो भी हम स्कूटर पे जो भी टू व्हीलर बन पे हम सोलन तक क्लास करने आना, यहाँ से कोई बीस किलोमीटर सत्रह किलोमीटर है दर्जा। तो इतना उमंग उत्साह था कि जब टू व्हीलर या इस तरह हमारे पास सुविधा नहीं थी तो कई बारी तो हम प्रभात फेरी होती थी तो हम पैदल भी बीस किलोमीटर आ जाते थे रात को ही, और दूसरे दिन प्रभात फेरी अटेंड करनी है। तो इतना उमंग उत्साह शुरू शुरू में रहा। और अभी भी उसके बाद मधुबन जाना सेवाओं में, और सेवा का जब भी संकल्प सेंटर से दीदी ने कभी कहा तो हम उसके लिए अपना सौभाग्य समझते थे कि हमें सेवा का बाबा ने जैसे कहा है तो उसके लिए हम दौड़े दौड़े आते हैं। और मधुबन की सेवा के लिए भी हम विशेष सेवाओं के लिए जाते हैं हर साल। तो मधुबन के भी बहुत से एक्सपीरियंस है। एक बारी मधुबन में कुछ तबीयत ढीली होगी सबकी, जैसे हम जाते हैं हिमाचल से तो वहाँ का कुछ टेम्परेचर अलग होता है, तो लगभग जनवरी फरवरी का वो महीना था, तो हम मधुबन गए तो वहाँ पे हमने लस्सी वगैरह ले ली, तो गले ख़राब या बुखार वगैरह आ गया, तो काफ़ी सारे भाई रिकवर नहीं हो रहे थे, दवाइयाँ हम काफ़ी खा रहे थे। तो जिस दिन बाबा मिलन हुआ उस दिन हम बाबा मिलन के लिए गए, वो तो उमंग उत्साह था ही था। तो जैसे ही बाबा आए तो एक बहन जो संदेशी बहन थी, उनका नाम मुझे याद नहीं आ रहा है। तो बाबा ने कहा कि ये जो बाबा है, शब्द है, वो भी एक कैप्सूल है, तो उसको उठते बैठते आप लेते रहो तो सारी बीमारी जो ठीक हो जाएगी। तो जो मैंने मेडिसिन ली थी उसको मैंने उसी शाम से खाना बंद कर दिया और मैं बस बाबा बाबा सुबह शाम उठते बैठते वही मतलब एक लगन लगा दी। और दो दिन बाद मेरी तबीयत ठीक होनी शुरू हुई और मुझे एक दिन ऐसे संकल्प आया कि जैसे भोजन के लिए जा रहे थे कि मुझे नहाना है, और एकदम मैं नहाने गया तो मैंने जो गर्म कपड़े पहने थे वो सारे निकाल के एकदम लाइट से कपड़े पहने और उसके बाद मुझे ऐसा हल्कापन महसूस हुआ कि मुझे तो बीमार था ही नहीं। और वो दवाइयाँ जो थी हमारी वो मैं एवर हेल्दी में वापस करने गया और मैंने वापस की वो दवाई। फिर मैं बोलता हूँ कि बाबा एक क्या नहीं बाबा कर सकता है, बाबा तो सर्वशक्तिमान है और सर्जन भी है जो सभी की बीमारियों को भी ठीक कर सकता है। तो और भाइयों को भी मैंने इस तरह से कहा कि आप भी ये कैप्सूल को लो और आप इससे ठीक होंगे। और उसके बाद हम घूमने गए तो बड़ा उमंग उत्साह हुआ, नहीं तो कईयों की तबीयत तो दो दो तीन तीन महीने तक उसके दौरान ठीक नहीं हो पाई। तो ये भी बाबा पे निश्चय और बाबा ने जो कहा उसको हम करते हैं तो उमंग उत्साह भी आता है, शरीर भी हमारा साथ देता है और उमंग उत्साह बढ़ता ही जाता है और बहुत अच्छा लग रहा है। आज हमें ये भी एक सेवा मिली है कि हमें एक peaceofmind के लिए अपना अनुभव शेयर करने का मौका मिल रहा है। तो मैं thanks करना चाहता हूँ कि उन्होंने सोलन सेंटर को भी चुना और धन्यवाद। ओम शांति।